नमस्कार दोस्तो स्वागत है आयो आप सिंदी के एक और धमाकेदार लर्निंग वीडियो पे दोस्तो आज इस वीडियो में हम लोग समझने वाले हैं कि 10,000 से option trading कैसे शुरू करे देखिए बहुत सारे लोगों का demand था कि सर हमारे पास fund नहीं है तो हम किस रननीती के साथ strategy के साथ हम nifty back nifty या किस में trading करें ताकि हमें monthly regular earn हो देखो वैसे सभी trader जानते हैं जो नए है या पुराने की options buyer को ज़्यादतर loss होता है और अगर आप 10,000 से आओगे तो 20,000, 10,000 जो भी हो आप option buyer ही हो लेकिन देखो एक option buyer जो है ना option buyer भी पैसा कमा रहा है लेकिन आपके पास strategy सही होनी चाहिए कहो क्या मैं आज इस वीडियो में आप लोगों के साथ दिल खोल कर अपनी सारी experience बताने वाला हूँ कि अगर आपके पास fund कम है और आप जो है एक option trader side earning के तोर पे करना चाहरे हो रहा तो ये वीडियो आपके लिए काफी ज़्यादा information देने वाला है तो वीडियो को like और share जरूर कर दीजिएगा चैनल पर आप नए हैं तो subscribe करके वेला कन को please press कर दीजिएगा ठीक है तो चलिए अभी हम लोग समझते हैं देखिए सबसे पहले हमें कुछ रनीती बनाना परेगा ठीक है रनीती के बिना कोई काम नहीं होता है तो देखो एक option buyer हो माल लेते हैं कि हम first time option trading करने आये हैं मार्केट में देख कर समझ कर जाए जो भी हो ठीक है तो options के बारे में पहले तो learning करना परेगा यह चीज आप सब को पता है तो चलो यहाँ पर हम लोग learning को भी हटा दिते हैं कि आपने already सब कुछ सीख लिया है अब आप आपके पास 10-15,000 है और आप चारे हो कि मैं trading करूँ तो देखिए हम आप लोगों के लिए एक strategy लेकर आये हैं और यह काफी ज़्यादा useful है और काफी must है लेकिन आप इस वीडियो को सिल्फ education purpose के लिए लिजिएगा क्योंकि जो भी मैं बताऊंगा उसके उपर आप पहले practice करिए उसके उपर paper trading करिए और फिर उसका result देखिए क है फिर जाके आप decide करिए कि आपको क्या करना चाहिए तो चलिए start करते हैं सबसे पहले हमारे पास क्या है एक demate account होना चाहिए demate account मेरे पास आप stocks का demate account है तो अगर आप भी आप stocks का demate account open करना चाहते हैं description में link कर सकते हैं उसके पास देखिए हमने यहां पर क्या किया add किया 10k अब देखो 10k में क्या है ना कि अगर हम एक lot से trading करना चाहें एक lot से एक lot से तो आप जो है ना daily trade कर सकते हैं क्यूंकि nifty या bank nifty इस सम में जो है आपको चाहें और भी index है फिन nifty है या फिर mid cap या sunset जा bank जो भी है अभी जितने सारे index है सम में आप एक lot से अगर 10k है तो कर सकते हो लेकिन मेरा जो strategy है वो नहीं कि मैं daily trade करूँगा इसमें यह मेरा strategy नहीं है कहो क्यों देखो क्या है ना कि अगर हम daily trade करेंगे तो फिर यह मेरा एक तरह से daily इसमें काम करना होगा daily time देना होगा और आप लोग भी जानते हो कि जब आप daily इसमें time देने लगोगे तो आप addicted हो जाओगे और फिर आप 10,000 एक दिन दो दिन में ही खतम कर दोगे तो अगर आप beginner हो option trading में शुरू करना चाहते हो आप demotivate नहीं होना चाहते हो आप शुरू के 15 दिन एक मेना भी तो इसलिए मैं आ आपको expiry आपका सभी index का weekly भी होता है और monthly भी होता है तो हम लोग weekly expiry में काम करेंगे सबसे पहला step कि expiry हमारा weekly ही रहेगा और month का last है तो monthly रहेगा don't worry उसके बाद देखो क्या है कि हम लोग ना only for expiry के दिन ही trade करेंगे अप कहोगे यार expiry के दिन trade already lost में रहता है देखो इस expiry के दिन timing मतलब यह नहीं कि open हुआ और start कर देंगे नहीं हमें timing का ख्याल लगना है कब start करना है हमें तो expiry के दिन सभी लोगों को पता है 0 to hero ठीक है मतलब या तो 0 हो जाएगा या तो फिर 2 गोना 3 गोना 4 गोना भी हो जाएगा यह सब लोगों को पता है लेकिन success सभी किस index में करें तो मैं आपको simple और आसान सब्दों में बता दूं कि देखो अगर आप beginners हो या फिर आप चाह रहे हो कि नहीं मैं सिर्फ part time earning करूं तो only weekly तीन expiry आपको चूच करना है यानि कि five day होता है उसमें आपको three day आपको trade करना है only three day इसे क्या होगा फाइदा कि आप जो अब दिखो कि हमें तीन दीन कैसे कैसे करना है थो हमारे पास एक हो जाता है banknity banknity badness day ओके के लिए दूसरा याद रखना bank x यह हो जाता है, Monday, and तीसरा हो जाता है, Sunsex, यह हो जाता है, Friday, ठीक है, तो अभी हमारे पास देखो कि Wednesday, Monday and Friday, यानि कि हमको Monday से स्टार्ट करना है, उसके बाद Tuesday हमें कुछ नहीं करना मार्केट में, हमें सिर्फ वाच करना चाहते हो, तो कर सकते हो, बट नहीं करो, तो ही वेटर है, ठीक है, after market आप analysis करो, ठीक है, Wednesday बैंक निप्टी में, and फिर Thursday को आप after market analysis कर लो, और Friday को Sunsex में, अब देखो, यह हमारा हो गया index, हम इस तीनों इंडेक्स के अलाबा, हम कोई trading नहीं करेंगे, और हम इस तीन दीन ही trading करेंगे, और सिर्फ इस तीनों इंडेक्स में, तो यह 12.30 PM, ठीक है, हम इसके बाद trade करेंगे, ठीक है, सुबह से ही हम लोग नहीं करेंगे, हम लोग करेंगे 12.30 मिनिट के बाद, अब 12.30 मिनिट के बाद, जो है, क्या होगा, कि आपको strike price, जो ATM का होता है, हम लोग तो ATM में ज्यादा trade करते हैं, यह मानलो की bank nifty है, तो इसका 15 का lot आता है, मानलो की यहाँ पर हो जाता है, 190 का, ठीक है, तो हमारा maximum 1500 लगेगा, एक lot का, ओके, क्लियर है, अब दिखो क्या होगा, कि 1500 एक lot, तो हम यहाँ पर क्या कर सकते हैं, कि X party के दिन है, और X party के दिन हम लोग यहाँ पर, जो है, मानलो की 12.30 के बाद, हमारा यह जो है, 190 क आ गया, तो अब हम क्या करेंगे, यह तो हमारा हो गया, कि strike price, हमारा 1500 से 2000 रुपया का खर्च होगा, एक lot के लिए, 10,000 है, तो हम लोग 2-3 lot से भी trade कर सकते हैं, लेकिन देखो, ध्यान देना, ऐसे नहीं है, कुछ, ठीक है, ऐसा कुछ नहीं है, कि मैं सीधा हम expiry के दिन trade में लेकिन देखो, यह Sunsex है, यह Friday का, तो Friday को भी क्या होगा, यह आपको कम पैसा लगाना, यानि कि कम पैसा में trade अगर करना है, तो सिर्फ X.5D के दिन करना है, यह मेरा अभी तक बताने का purpose था, अब देखो, हमें क्या करना है, X.5D के दिन हमें ढूनना क्या है, मैंने आपको बताया था कि इंडिया विक्स, ठीक है, बेगा, आइधी, इंपलाइट वोलिटलिटी, ये तीन चीज आपको पकर के रखना है, एक्सपाइरी के दिन, सुभा मार्नेक मार्केट जब ओपन होगा, उसके बाद अगर आज मंडे है, बैंक एक्स के एक्सपाइरी है, तो बैंक के चार्ट को ओपन कर लेंगे, इंडिया विक्स को ट्रैक करेंगे, ठीक है, एंड बेगा को ट्रैक करेंगे, एंड आइभी, ये ओप्सन चेन में मिलेगा, अगर आपको बेगा आइभी, क्या है नहीं जाते है, तो आप हमारा वीडियो देख सकते हैं, आप्सन चेन प्ले ले सकते हैं और profit को वरा कर सकते हैं, तो हम लोग random trade नहीं लेंगे, अब हम expiry के दिन इन तीनों के उपर नजर रखे हुए हैं, कि जो India Wix है, वो उसका क्या हाल है, वेगा है, उसका क्या हाल है, और implant volatility का क्या हाल है, तो सबसे पहले India Wix का chart को देखना है, अगर मानलो कि India Wix का chart जो है, आज अगर इसे market open हुआ, market में trade हुआ, हम जो है, execute कप करेंगे, सारे 12 बजे के बाद, तो हमारे पास काफी जादा time रहेगा, लगवग तीन सारे तीन घंटा का time हमारे पास market का रहेगा, उस 3 hour में, त्या है, इंडिया Wix में उच्छा लाया है, या गिरावत आई है, ठीक है, मान लोग की अगर ये उच्छा लाया है, 4-5% बढ़ गया है, 14-15 के आसपास इंडिया Wix trade कर रही है, तो हमारा यहाँ पे पहला positive संकेट है, हमारे लिए, ठीक है, एजे मेरे टेडर के लिए, दुनिया भालों के लिए क्या है, वो छोड़ देजे, मेरे लिए, option chain को open करेंगे, जो at the money है, at the money price है, उसका बेगा देखेंगे, and IB देखेंगे, और अगर ये दोनों भी बढ़ा हुआ में मिल रहा है, ठीक है, तो हमें यहाँ पे positive संकेट क्या है, कि market भोले टाइल रहेगा, clear है, तो हमें जब भी trading करना है, कम फांड में बड़ा profit बनाना है, hero to zero, या zero to hero jackpot, जो कहलो आप, तो हमें इन तीनों पे नजट तो रखना ही पड़ेगा, क्योंकि यह India Wix, Vega और IB, फिर से में बता दूं कि नहीं जानते हैं, तो हमारा option Greek playlist को वेजित करेंगे, clear पता चल जाएगा, तो option chain में आप, at the money, call and put, दोनों का आप track करो क्या, Vega और IB, बढ़ रहा है, India Wix का chart देखो, वहाँ भी बढ़ रहा है, 15-16 पे trade कर रहा है, तो आपके पास पूरा mindset हो गया, कि अब market में volatility आने वाला है, उसके बाद हम क्या करेंगे, market में जब volatility आने का chances है, तो यहाँ पे हमारा सबसे बढ़ा trump card होता है, वो होता है, straddle, straddle, ठीक है, अब इसमें हमें क्या करते है, call को और put को buy करते है, मैं क्यों कह रहा था, expiry के दिन कम fund है, तो आप देखो, ऐसे अगर random trade करोगे, तो आप 10,000, 2-3 दिने में loss कर दोगे, already आपको पता है, लेकिन आप पूरा month trade करोगे, तो आपको पूरा month में, अगर आपके हिसाफ से market नहीं भी चला, वैसे मैं बताया हूँ कि ये वीडियो सिर्फ educational purpose के लिए है, तो आपको बस education लेना है, और इसको practice करना है, कि अगर मानलो की month में, अगर हम call put, अगर मानलो की हम straddle कर रहे हैं, कब ये सारा positive indication के बाद, आपको अगर call और put, दोनों का मिल रहा है, यहां पर एक चीज़ ध्यान देना है, कि जब भी हम straddle करेंगे, तो जो call का price है, मानलो की अगर 100 है, तो put का price भी 90 to 100 के आसपास ही होना चाहिए, ठीक है, या 110, 10-20, 10 रुपय के आसपास उपर नीचे हो सकता है, तो अब यहां पर हम क्या करेंगे, कि अगर हमें इसका indication positive लग रहा है, तो हम यहां पर 200 रुपय मानलो लगाके, यानि कि हमने 3 के लगाया, अब यह तुरंत तो 0 नहीं हो जाएगा, ऐसा तो नहीं कि हमने लगाया, और जट से 0 हो जाएगा, ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं, अब देखो, मार्केट में 3 के लगाए, अभी भी मेरे पास 7 के क्या है, सेव है, अब 3 के लगाए है, अराम से मार्केट में बैठेंगे, जब तक कि कोई मुमेंट नहीं आया, अगर मुझे, अगर मार्केट एकदम से ये मेरा false अगर indication भी हो जाएगा, तो भी हमारे पास क् तो फी टाइम लेगा, अभी 3 घंटे का टाइम है हमारे पास, तो 3 घंटे में मैक्सीमम अगर मेरे हिसाब से नहीं भी चलेगा, तो यहाँ पे 3,000 का 1500 हो जाएगा, तो हमारा 1500 1.5 के लॉस होगा, तो भी हमारा भी मतलब क्या है कि हमने कोई ज़्यादा टैंसर नहीं लेना, यह तो अपोजिट होगा तो, लेकिन अगर यह वालेटलीटी आपको अगर सच में दिखा रहा है, और मार्केट किसी एक साइड मुउमेंट दिखा दिया, 2,500 पोइंट का भी, और यह अधिकतर आप लोगोंने देखा होगा होता है, आप लोग हमेंशा चुक जाते हो, मिस जाता है तो मेरा ज्यादा से ज्यादा 1500 लॉस होगा, उसे ज्यादा नहीं, लेकिन अगर मेरा पोजिटीव होता है, तो आप ज्यादा तर जो है इसको देखो गए कि भाग जाता है, और आगर आपका मानलो की कॉल का प्राइस 200 पलस भी हो जाता है, तो आप बुक कर लो, य लेकिन हाँ, एक ही हमें सा याद रखना, इस ट्रैडल आपको तभी सक्सेश होगा, जब मार्केट में बॉलेटिलिटी हो गए, साइडवेज हो गया, या बुलिस, या बेरिस कोई, तो फिर नहीं, बॉलेटिलिटी का मतलब कि अगर एक साइट, एक तरफा मुमेंट 300, 200, 300 निप्टी, बैंक निप्टी में आ गया, संसेक्स में 300-400 पॉइंट का, बैंकेक्स में 300-400 पॉइंट, यह सब काफी भोलेटाइल इंडेक्स है, तो अगर मुमेंट देगा, तो 300-400 पॉइंट का मतलब है कि आपका एक जिसे, अगर कॉल अगर 100 में आपने बाइक है, तो 300 त ले रहे हो, तो 1.5K से लेके 2K तक profit होना आपको definitely है, हाँ, यह risky है, अगर sideways market हो गया, तो आपका दोनों तरफ से loss, ठीक है, तो मेरा कहने का मतलब क्या है, कि अगर आपके पास fund कम है, तो आप daily basis पे आप random trade मतलो, वहाँ पे क्या होता है, कि आपका 10 रुपे भी नीचे होता है, तो delta जादा होता है, आपका loss हो जाता है, तो आपका tension होता है, मत में ऐसे से खड़के 10,000 से जादा loss कर देते हो, लेकिन only अगर expiry के दिन, बैंक निट्री, बैंक एक्स और संसेक्स में ही trading करो, जब market में, आपको India, वेगा और IB, यह clear indication दे दे, कि volatility अब बढ़ने वाली ह है, ठीक है, तो वीडियो को like share कर दीजिएगा, अगर समझ में आया या नहीं आया है, कोई भी doubt हो, तो comment कर दीजिए, बाकि telegram से जुना चाहते है, live market update के लिए, तो description में link दिया हुआ है, अभी दीजिए अपने भाई को जाज़त, thank you, जहें